Government of India ban seven hazardous chemical under Stockholm Convention. Hello and welcome to freeclasses. विस्तार से चर्चा करेंगे इस मुद्दे पर और फ्रॉम द यूपीएससी पर्सपेक्टिव नज़र डालेंगे Stockholm Convention on POP, that is persistence organic pollutant. On 7th October, Union Environment Minister Shri Prakash Javadekar announced that 7 chemicals की जो बिल्कुल भी हजार्डस है for health and environment perspective have been banned completely. साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि India is giving positive message to the world that we are active in this area that is pollution free, becoming pollution free, और हम हेल्थ और एनवायरमेंटल हजार्डस को टॉलरेट नहीं करेंगे। मैं यही कहूँगा कि बहुत ही पॉजिटिव एटीट्यूड स्टेप है ये towards becoming pollution free India. अब जान लेते हैं कि Stockholm Convention आखिर है क्या। ये एक ग्लोबल ट्रीटी है जो ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करती है फ्रॉम परसिस्टिंग ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट, जिन्हें हम एक शॉर्ट में पीओपी भी कहते हैं। ये पीओपी एक केमिकल सब्सटेंस है एनवायरनमेंट में जो ज़्यादातर बायो एक्यूमुलेट होते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स एंड ख़तरनाक तरीके से ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट को ये बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। And they have a long range environmental transport, जिससे बहुत दिनों तक ये एनवायरनमेंट में टोटली एक्टिव रहते हैं। Stockholm Convention जो एडॉप्ट किया था ऑन ट्वेंटी सेकेंड मई 2001 इन स्वीडन, लेकिन ये फोर्स में आया 2004 में। ऑब्जेक्टिव इसका वही है to protect human health and environment from POP. Annex A जो इसका होता है उसमें कुछ केमिकल्स को एग्जेम्पशन दिया जाता है for commercial use and all the things, और जो एनेक्स बी होता है उनके लिए ऐसे कुछ प्रावधान तो नहीं है, वहाँ पर पूरे रेस्ट्रिक्शन है, total restriction for production, use, import and export and all the things that is internationally produce POP. अब इतनी बात हो रही है Stockholm Convention की, तो मैप पर नज़र डालते हैं स्टॉकहोम एक्चुअली है क्या। स्टॉकहोम की लोकेशन पर नज़र डाल के देखते हैं, ये है यूरोप और उसके ऊपर है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, और स्टॉकहोम जो स्वीडन की कैपिटल है to the west of Baltic Sea. और पीओपी आखिर डेंजरस है क्यों? पहली बात तो यह है कि कैंसर के चांसेस इससे बहुत बढ़ जाते हैं और इनसे central and peripheral nervous system पूरी तरह से डैमेज हो सकती है और इससे बहुत सारे डिसऑर्डर जो इससे रिलेटेड है।
और रिसेंटली इन 2019 में जो Stockholm Convention हुई थी उससे ये, उससे ये डिसीजन लिया गया है कि डाइकोफॉल जो एक POP है उससे एनेक्स ए में रखेंगे बट विदाउट एनी एग्जेम्पशन। और जो PFOA है that is परफ्लूरो ऑक्टोनाइक, इसे भी एनेक्स ए में रखा जाएगा but with same exception. Ratification process जो है वो इंडिया को एक्सेस दिलाएगी in a global environment facility for various financial resources in updating national implementation plan. और आखिर में नज़र डाल लेते हैं कुछ केमिकल्स जो Stockholm Convention on POP के अंदर बैन है। सो ये सात कुछ केमिकल्स है जो पूरी तरह से बैन है फॉर द यूज़। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you and thank you very much.